नमस्कार मैं हूँ अग्रिमा जादौन प्राइम नियूस 24 में आप सभी का स्वागत है एक व्यापारी परिवार ने कराया है इस घंटे की कुल कीमत करीब 20 लाक रुपे बताई जा रही है दरसल हिंदू आस्था के प्रमुक केंद्र भविर राम मंदिर के निर्मार की बात से पूरे समाज में खुशी की लहर है राम मंदिर को लेकर लोगों में अगाम आस्था है इसी आस्था के तहट लोग अपने अपने तरीके से भगवान राम के प्रती अपनी शर्दा व्यक्त कर रहे हैं इसी कड़ी में जलेसर के मितल परिवार ने 2100 किलो का घंटा राम मंदिर में लगाने के लिए दान करने की बात कही है इस घंटे की खास बात ये है कि इसमें गुर्वत्ता पून मेटल का उप्योग किया गया है कि जब ये घंटा बजेगा तो इसकी आवास 15 किलो मीटर दूर तक सुनाई पड़ेगी इस पूरे घंटे को बनाने में करीब 20 लाग की लागत लगी है इसके अलावा इस घंटे को बनाने में इकबाल तधा दाव दयाल नाम के कारीगरों ने अपना एहम योगदन दिया है इकबाल ने पूरे घंटे का फार्मा बनाया तो दाव दयाल ने इसको तयार किया है करीब 6 फीट यूँचाई का यह घंटा लोगों में आकरशन का केंदर बना हुआ है और जब से इस घंटे को अयोध्या बेजे जाने की बात लोगों के सामने आई है तब से यह और खास हो गया है घंटे का निर्मार कराने वाले प्रशान्त मितल बताते हैं कि यह घंटा हमारे परिवार के द्वारा आयोध्या के राम मंदर के लिए भेट किया जाएगा उन्होंने बताया कि मंदर निर्मार के बाद घंटा टांगने की वेवस्था जैसे ही शुरू होती है स्वेम घंटा ले जाकर वहां भेट किया जाएगा एटा से प्राइम नियूस 24 के लिए विकास दुपे की खास रपोर्ट गंटा गाम मंदर में बेट किया जाए इसको है इसको है इसको है हिंदू-मिस्लिम कारीकरण बनाया है इसका फर्मा बनाया था और दाउजयल कोशवा ने इसकी धलाई और तुरी कंप्रीट इसको त्यार किया कि यह कब आप लोग भेजेंगे कब तक जाएगा यह बंटा यह मंदर निर्मार का कारीकरम शुरू हो चुका है और इसमें जब इसकी विवस्ता तागने की हो जाएगी तुरंत इसके बाद हम इसको लेके वहां भेट करेंगे